हेलो दोस्तों, मैं आशीष कुमार अपने YouTube channel bihar gk tricks में आपका स्वागत करता हूं। आज हम लोग रेलवे सामान्य विज्ञान के प्रैक्टिस सेट 9 के सभी प्रश्नों को इस वीडियो में देखेंगे। तो यदि आप लोगों ने अब तक हमारा चैनल bihar gk tricks सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसे सब्सक्राइब कर लें, साथ ही बेल आइकन को जरूर दबाएं। तो आइए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। आज का पहला प्रश्न है, प्रतिध्वनि का कारण क्या है? प्रतिध्वनि का कारण ध्वनि का परावर्तन है। तो याद रखेंगे, ध्वनि का परावर्तन के कारण ही प्रतिध्वनि होता है। अब अगला प्रश्न है, झूला झूलते समय कोई व्यक्ति झूला पर खड़ा हो जाए तो उसका आवर्तकाल क्या हो जाएगा? तो उसका आवर्तकाल घट जाएगा। कब? जब कोई व्यक्ति झूला झूलते समय झूले पर खड़ा हो जाए तो। अब अगला प्रश्न है, यदि झूले पर एक व्यक्ति के स्थान पर दो व्यक्ति बैठ जाए तो आवर्तकाल क्या होगा? तो आवर्तकाल अपरिवर्तित रहेगा, अर्थात उसमें कोई परिवर्तन नहीं होगा। अब अगला प्रश्न है, सेकेंडी पेंडुलम का आवर्तकाल कितना होता? सेकेंडी पेंडुलम का आवर्तकाल दो सेकेंड होता है। कितना? दो सेकेंड। अब अगला प्रश्न है, कोशिका नली में जल का ऊपरी सतह होता है? तो इसका उत्तर है ए, अर्थात अवतल लेंस का। कोशिका नली में जल का ऊपरी सतह अवतल की भांति कार्य करता है। नेक्स्ट है, द्रव का घनत्व अधिक होने पर पृष्ठ तनाव क्या होगा? तो द्रव का घनत्व अधिक होने पर पृष्ठ तनाव बढ़ जाता है। क्या होता है? बढ़ जाता है। अब अगला प्रश्न है, पारे को जब एक बर्तन में रखा जाता है तो मेनिस्कस होता है किसका? तो इसका उत्तर है उत्तल का। अब नेक्स्ट प्रश्न है, ऊंचाई बढ़ने से वायुमंडलीय दाब पर क्या प्रभाव पड़ेगा? तो ऊंचाई बढ़ने से वायुमंडलीय दाब घटता है। ऊंचाई बढ़ने से वायुमंडलीय दाब क्या होता? घटता है। अब अगला प्रश्न है, एक बार कितने पास्कल के बराबर होता है? एक बार दस पर पावर पाँच पास्कल के बराबर होता है। एक बार कितने पास्कल के बराबर होता? तो दस पर पावर पाँच पास्कल के। अब अगला प्रश्न है, किसी वस्तु का भार अधिकतम होता है किसमें? तो किसी वस्तु का भार अधिकतम निर्वात में होता है। किसमें? निर्वात में। अब अगला प्रश्न है, पृथ्वी की अपेक्षा चंद्रमा का द्रव्यमान लगभग कितना होता? तो पृथ्वी की अपेक्षा चंद्रमा का द्रव्यमान एक बटा इक्यासी होता है। कितना? एक बटा इक्यासी। अब अगला प्रश्न है, भू अस्थायी उपग्रह पृथ्वी के चारों ओर चक्कर लगाता है कितने घंटे में? तो 24 घंटे में भू अस्थायी उपग्रह पृथ्वी के चारों ओर चक्कर लगाता है। अब अगला प्रश्न है, पृथ्वी पर वायुमंडलीय दाब का कारण क्या है? तो पृथ्वी पर वायुमंडलीय दाब का कारण गुरुत्वाकर्षण है। कौन है? गुरुत्वाकर्षण। अब अगला प्रश्न है, पृथ्वी का पलायन वेग का मान कितना होता? तो पृथ्वी के पलायन वेग का मान 11.2 किलोमीटर प्रति सेकेंड होता है। क्या होता? 11.2 किलोमीटर प्रति सेकेंड। अब अगला प्रश्न है, जब कोई वस्तु ऊपर से गिराई जाती है तो उसका भार क्या होगा? तो उसका भार परिवर्तनशील रहेगा, अर्थात बदलते रहेगा। क्या होगा? परिवर्तनशील। अब अगला प्रश्न है, ग्रहों के गति के नियम को किसने प्रतिपादित किया? तो ग्रह, ग्रहों के गति के नियम को केपलर ने प्रतिपादित किया था। किसने? केपलर ने। अब अगला प्रश्न है, एक जेट इंजन किस सिद्धांत पर कार्य करता? एक जेट इंजन रेखीय संवेग का संरक्षण के सिद्धांत पर कार्य करता है। तो याद रखेंगे, जेट इंजन जो है रेखीय संवेग का संरक्षण सिद्धांत पर कार्य करता है। अब अगला प्रश्न है, एक गेंद को क्षैतिज से कितने कोण पर फेंकने पर अधिकतम क्षैतिज दूर तक, सॉरी, अधिकतम क्षैतिज दूरी तय कर सकेगी? तो इसका उत्तर है 45 डिग्री, अर्थात 45 डिग्री से किसी वस्तु को जब आप फेंकिएगा तो वह सबसे ज़्यादा दूरी तक जाएगी। नेक्स्ट प्रश्न है, वायुमंडल में बादलों के तैरने का कारण क्या है? तो वायुमंडल में बादलों के तैरने का कारण कम घनत्व है। क्या है? कम घनत्व। अब अगला प्रश्न है, गैस के अणुओं की गतिज ऊर्जा किस ताप पर शून्य होती? तो याद रखेंगे, गैस के अणुओं की गतिज ऊर्जा माइनस दो सौ तिहत्तर डिग्री सेल्सियस पर शून्य होती है। नेक्स्ट प्रश्न है, पारे का तापमापी किस ताप तक प्रयुक्त हो सकता है? तो पारे का तापमापी 356 डिग्री सेल्सियस तक प्रयुक्त हो सकता है। कितने तक? 356 डिग्री सेल्सियस। अब अगला प्रश्न है, प्रिज्म द्वारा किस रंग का विचलन अधिक होता है? प्रिज्म द्वारा किस रंग का विचलन अधिक होता है? तो इसका उत्तर है ए, बैगनी रंग का। अब अगला प्रश्न है, किसी गैस में उत्पन्न ध्वनि तरंग सदैव होती है, क्या होती? तो याद रखेंगे अनुदैर्ध्य। ध्वनि तरंग क्या होगी? अनुदैर्ध्य। नेक्स्ट प्रश्न है, किसी स्थान पर पृथ्वी के चुंबकीय क्षेत्र के क्षैतिज व ऊर्ध्वाधर घटक बराबर हैं तो उस स्थान पर नति कोण कितना होगा? तो उस स्थान पर नति कोण 45 डिग्री होगा। कितना? 45 डिग्री। अब अगला प्रश्न है, द्रव्य तरंगों की तरंग दैर्ध्य निर्भर नहीं करती, किस पर निर्भर नहीं करती? तो इसका उत्तर है डी, आवेश पर। किस पर? आवेश पर निर्भर नहीं करती। अब अगला प्रश्न है, कौन सा कण सबसे अधिक अस्थायी है? तो याद रखेंगे सबसे अस्थायी कण है न्यूट्रॉन। सबसे अस्थायी कण है न्यूट्रॉन। अगला प्रश्न है, एंगस्ट्रम क्या मापता है? एंगस्ट्रम प्रकाश तरंग दैर्ध्य मापता है। याद रखेंगे प्रकाश तरंग दैर्ध्य को एंगस्ट्रम में मापते हैं। अब अगला प्रश्न है, श्यानता की एसआई इकाई क्या है? श्यानता की एसआई इकाई पॉइज है। क्या है? पॉइज। अगला प्रश्न है, एक फैदम कितने के बराबर होता है? तो एक फैदम छः फीट के बराबर होता है। एक फैदम छः फीट के बराबर होता है। अगला प्रश्न है, टाइपराइटर के आविष्कारक कौन है? टाइपराइटर के आविष्कारक सोल्स हैं। कौन? सोल्स। अब अगला प्रश्न है, जेट इंजन की सॉरी जेट इंजन किस सिद्धांत पर कार्य करता है? तो जेट इंजन रेखीय संवेग संरक्षण के सिद्धांत पर कार्य करता है। किस सिद्धांत पर? रेखीय संवेग संरक्षण के सिद्धांत पर। अगला प्रश्न है, मानक दाब कितना होता? तो मानक दाब एक वायुमंडलीय दाब के बराबर होता है। कितना होता? एक वायुमंडलीय दाब के बराबर। नेक्स्ट प्रश्न है, मैनोमीटर के द्वारा किसकी माप की जाती है? तो मैनोमीटर के द्वारा गैसों का दाब की माप की जाती है। किसकी? गैसों का दाब का। अगला प्रश्न है, वस्तु की मात्रा बदलने पर अपरिवर्तित रहेगा कौन? अपरिवर्तित रहेगा तो इसका उत्तर है घनत्व। जब वस्तु की मात्रा हम बदलते हैं तो उसमें घनत्व में कोई परिवर्तन नहीं होगा। अब अगला प्रश्न है, केल्विन मान में मानव शरीर का सामान्य ताप कितना होता है? तो इसका उत्तर है 310 केल्विन। नेक्स्ट प्रश्न है, पारा जमता है कितने ताप पर? तो पारा जो है माइनस उनचालीस डिग्री सेल्सियस पर जमता है। पारा कितने ताप पर जमता है? माइनस उनचालीस डिग्री। नेक्स्ट प्रश्न है, उच्च तापक्रम को मापने का यंत्र क्या है? उच्च तापक्रम को मापने का यंत्र पायरोमीटर है। क्या है? पायरोमीटर। अगला प्रश्न है, शुष्क सेल क्या है? तो शुष्क सेल प्राथमिक सेल है। कौन सा सेल है? प्राथमिक सेल। तो यह था आज के प्रैक्टिस सेट का आखिरी प्रश्न। आशा करता हूँ आप लोगों को हमारे यह वीडियो पसंद आया हो। यदि आप लोगों को हमारे यह वीडियो पसंद आया हो तो लाइक और शेयर जरूर करें। फिर मिलते हैं नए प्रैक्टिस सेट के साथ। तो आज के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।